नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ कविता राणा। पश्चिम बंगाल से शुरू हुई BJP टीएमसी की आर पार की चुनावी लड़ाई अब देखिए गोवा तक पहुंच चुकी है। अब की बार का गोवा चुनाव सबसे अलग है क्योंकि इस बार का मुकाबला दो तरफा नहीं है। BJP कांग्रेस के अलावा टीएमसी और आप पार्टी की भी एंट्री हो चुकी है। बंगाल में BJP को मात देने वाली दीदी अब गोवा फतेह करने की जुगाड़ में है। वहीं दूसरी तरफ बिना पर्रिकर के राज्य में कमल खिलाने की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत के कंधों पर है। अब देखिए ना, 2017 के नतीजों पर एक नजर डालें तो गोवा की 40 विधानसभा सीटों में से 13 सीटों पर कमल खिला था और सबसे ज्यादा 17 सीटें कांग्रेस के खाते में आई थी। और देखिए सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरने के बावजूद कांग्रेस सरकार बनाने में असफल रही। बहुमत का जादुई आंकड़ा 21 सीटों का था और इसलिए निर्दलीय पार्टियों से गठबंधन कर BJP गोवा में सरकार बनाने में कामयाब हुई। लेकिन अब की बार टीएमसी पहली बार गोवा चुनाव में हाथ आजमा रही है, तो वहीं कांग्रेस से लेकर आप पार्टी ने भी कमर कस रखी है। वैसे तो देखिए 14 फरवरी की वोटिंग के बाद 10 मार्च की तस्वीर ये बता देगी कि अब की बार गोवा में किसकी सरकार। लेकिन उससे पहले गोवा के लोगों को साधने के लिए नेताओं की रैलियों से लेकर रोड शो आरंभ हो चुके हैं। हाल ही में गोवा में एक चुनावी रैली को संबोधित करने पहुंचे PM Modi ने न सिर्फ स्वर्णिम गोवा बनाने का संकल्प लिया बल्कि कांग्रेस को भी जमकर धोया। लेकिन आपको ये जानकर ताज्जुब होगा कि जैसे PM Modi ने गोवा में कदम रखा, एक अदृश्य शक्ति ने उन्हें अपने पास बुला लिया। हम बात कर रहे हैं Mapusa नगर में स्थित देव बाड़गेश्वर धाम की। जी हाँ, गोवा में मौजूद ये एक ऐसा खूबसूरत और अलौकिक मंदिर है जहां देवता को अंगवाणी के नाम से बुलाया जाता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर अंगवाणी का मतलब क्या होता है, तो आपको ये जान लेना चाहिए कि अंगवाणी का मतलब होता है भक्तों की मुराद पूरा करने वाला। जी हाँ, कहते हैं मानो तो भगवान, ना मानो तो पाषाण। लेकिन अब इसे आप भगवान के प्रति आस्था कहें या फिर शक्ति की भक्ति। देव बोडगेश्वर मंदिर के बारे में ये कहा जाता है कि यहाँ सच्चे दिल से मांगी गई हर मुराद पूरी होती है और जो कि श्री देव बोडगेश्वर इस शहर के महारक्षक माने गए हैं। और इसलिए जैसे ही PM Modi ने गोवा में कदम रखा, उन्हें तुरंत श्री देव बोडगेश्वर के दरबार में ना सिर्फ उन्होंने हाजिरी लगाई बल्कि उनके चरणों में शीश भी झुकाना पड़ा।
तो भगवान श्री देव बोडगेश्वर के दर्शन करने के पश्चात PM Modi ने एक जनसभा को भी संबोधित किया और इस रैली में PM Modi ने देखिए ना सिर्फ विरोधियों पर जमकर कटाक्ष किया, बल्कि किस प्रकार कांग्रेस के कारण आजाद भारत में गोवा को 15 सालों तक गुलाम रहना पड़ा, ये भी बताया। आप भी देखिए गोवा की धरती से किस प्रकार PM Modi ने कांग्रेसियों के अतीत को उजागर किया।
साथियों, देव बोडगेश्वर की मुझ पर असीम कृपा रही कि मेरे जीवन के महत्वपूर्ण पलों में गोवा की धरती को इतना निर्णायक बनाया। आज जो आप मुझे जिस रूप में देख रहे हैं ना, जहां मुझे देख रहे हैं, इसकी शुरुआत गोवा से हुई थी। जून 2013 में यहां भारतीय जनता पार्टी की कार्य समिति थी और जून 2013 में जब मैं गोवा की इसी धरती पर था तो भारतीय जनता पार्टी ने मुझे लोकसभा के चुनाव के लिए भाजपा की प्रचार समिति का प्रमुख घोषित किया था। फिर बाद में मुझे प्रधानमंत्री का उम्मीदवार भी घोषित किया गया था। गोवा की इसी धरती से निकली प्रेरणा थी कि यहां आप लोगों से बात करते हुए उस दिन हमारे पर्रिकर जी ने मेरी यहां एक सभा आयोजित की थी और उस सभा में मेरे मुंह से सहसा सहज रूप से एक शब्द निकला था। वो शब्द था Congress Mukt Bharat. ये शब्द गोवा की धरती से ही यहां के पुण्यात्माओं के आशीर्वाद से सहसा मेरे मुंह से निकल गया था और हमने देखा आज ये शब्द देश के कोटि-कोटि नागरिकों का संकल्प बन गया है। साथियों, बहुत सी बातें हैं जो इतिहास में दबोच करके रख दी गई है, दबा दी गई है। सत्य आप तक पहुंचे नहीं, इसके लिए बहुत खेल खेले गए हैं। पांच पांच छह छह दशक से ये हुआ है। आपको देखा होगा, अभी दो तीन दिन पहले मैंने संसद में, पार्लियामेंट में गोवा का जिक्र किया था। कैसे कांग्रेस ने गोवा मुक्ति संग्राम को तबाह करने का काम किया था, मैंने इसके बारे में पूरे देश को सच्चाइयां बताई थी। बहुत से लोग इस बारे में जानते ही नहीं है कि गोवा भारत की आजादी के भी डेढ़ दशक बाद आजाद हुआ था। पंद्रह साल ज्यादा गुलाम रहने के लिए मजबूर किया गया था। भारत के पास फौज थी, सेना थी, हमारी मजबूत नेवी थी। कुछ घंटे में जो काम हो सकता था वो कांग्रेस ने पंद्रह साल तक नहीं किया। गोवा के लोग अपनी मुक्ति के लिए संघर्ष करते रहे, सत्याग्रही गोलियां खाते रहे, अत्याचार सहते रहे, लेकिन कांग्रेस की सरकार ने उनकी मदद नहीं की। देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू जी ने लाल किले से कह दिया था, और आज आप उनका भाषण यूट्यूब पर जाकर के सुन सकते हैं। लाल किले से कह दिया था कि गोवा की मुक्ति के लिए संघर्ष कर रहे सत्याग्रहों की मदद के लिए वो फौज नहीं भेजेंगे। मतलब तुम जानो तुम्हारा काम जाने, मरना है तो मरो, जीना है तो जीनो, ये तरीका। गोवा को लेकर कांग्रेस की यही सोच पहले भी थी और आज भी है। यही कांग्रेस आज आपसे वोट मांग रही है। कांग्रेस हमेशा राज्य को अस्थिरता के रास्ते पर धकेलती आई है। कांग्रेस का जब मन चाहा यहां की सरकारों को अस्थिर कर दिया। इसलिए आज एक तरफ विकासवादी भाजपा है तो दूसरी तरफ अस्थिरतावादी कांग्रेस है।
आज एक तरफ प्रमोद सावंत जैसे युवा और ईमानदार नेता है, और जो खुद को मुख्यमंत्री नहीं कहते, वो हमेशा कहते हैं मैं तो मुख्य मित्र हूं। अपने आप को मुख्यमंत्री नहीं, मुख्य मित्र के रूप में ही वो पहचान कराते हैं और उस प्रकार का जीवन भी जीते हैं। दूसरी ओर वो चेहरे हैं जिनका भ्रष्टाचार का पुराना ट्रैक रिकॉर्ड गोवा का बच्चा बच्चा जानता है। इसलिए गोवा की चॉइस बिल्कुल साफ है, गोवा भाजपा के साथ है। क्यों? गोवा की अपनी एक खास संस्कृति और पहचान है और गोवा सबको साथ लेकर भी चलता है। जिनको गोवा की संस्कृति की परवाह नहीं है, उन्होंने गोवा को अपने भ्रष्टाचार का, लूट तंत्र का एक बहुत बड़ा एटीएम बना करके रखा था। लेकिन भाजपा ने गोवा के लिए स्वयं पूर्ण गोवा, स्वयं पूर्ण गोवा का मंत्र दिया। भाजपा ने समग्र विकास की बात की, सबके लिए बराबर विकास की बात की, क्योंकि विकास को टुकड़ों में जाति, धर्म, मत, मजहब, भाषा, क्षेत्र के नाम पर बांटा नहीं जा सकता। अगर नॉर्थ गोवा का विकास होगा तो साउथ गोवा का गोवा भी आगे बढ़ेगा। अगर साउथ गोवा में काम होगा तो नॉर्थ को भी उसका लाभ मिलेगा। और मुझे बताया गया कि आप जैसे यहां इकट्ठे हुए हैं, साउथ गोवा में भी वर्चुअली बहुत बड़ी मात्रा में अलग-अलग स्थान पर लोग आज इकट्ठे होकर के इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़े हैं। मैं साउथ गोवा के भाइयों बहनों को भी प्रणाम करता हूं।
इसी तरह अगर जब हम Goa के पर्यटन की संभावनाओं की बात करते हैं तो उसके लिए Goa को हर क्षेत्र में विकास की जरूरत है। अगर यहां अच्छी सड़कें नहीं बनती, नई सुविधाएं नहीं बनती, तो पर्यटक यहां आना पसंद करते क्या? कोई टूरिस्ट आते क्या? यहां की हालत अगर खराब होती तो कोई आता क्या? इसलिए भाजपा सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर के इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास का नया अभियान चलाया हुआ है। Goa state infrastructure development corporation के माध्यम से मार्सेल और पेडने में बस डिपो बनाए गए हैं। तीन हजार करोड़ की लागत से मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का काम चल रहा है। देश और दुनिया के पर्यटक अब ज्यादा आसानी से Goa आएंगे, यहां टूरिज्म को गति देंगे। साथ ही इससे Goa में दूसरे उद्योगों में, व्यापार में निवेश के रास्ते भी खुलेंगे। Goa में एक मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाने का काम भी तेज गति से चल रहा है।